Rahul Gandhi की हम क्या बात करें, जिन्होंने आज तक के गरीबों के बीच में जाके काम ही नहीं किया, वो क्या ही विकास करेंगे देश का।
हिन्दुओं ने तो उन्हें नकार दिया, एक तरीके से टोटली नकार दिया, तो वो तो कभी जिंदगी में ही नहीं आएंगे। पप्पू के खिलौना है वो तो पब्लिक का।
और Rahul Gandhi को हिंदी तो ठीक से आती नहीं है, बोलना तो दूर समझ में नहीं आता। मुझे लगता है आज उनका मानसिक इलाज होने की आवश्यकता है।
वही तो कुली बन गए और यही नहीं मालूम है पहिया रखा हुआ कुली चार सौ
कुली नंबर चार सौ बीस आ गया। अब
देखो क्या होता है, बच्चा मम्मी की उंगली पकड़ के आज भी चल रहा है, तो क्या देश का विकास करेगा, क्या देश को चलाएगा।
Rahul Gandhi जी के ज़माने में रोड पे जाते थे, गड्ढे घूंटों गहरे पड़ते थे।
सत्तर साल चलाई तो सरी पहले सरकार, क्या हुआ, गड्ढे भी नहीं भरे इतने थे रोड के, क्या है व्यवस्था है उनकी, क्या थी बताएं आप, बता। कागजों में पूरी कार्रवाई होती थी, इसके बाद पैसा निकल सब लोग खा जाते थे, क्या कोई काम नहीं होता था जनता का? है पानी की जरूरत पूरी नहीं होती थी। आज किस काम की कमी है, किसी भी क्षेत्र में देख लो आप उनका।
घर के परिवार का अगर मुखिया होता है वो भी कई बार चूक कर जाता है, परंतु हमारे प्रदेश का मुखिया कहीं कोई चूक नहीं करता, हर जगह परफेक्ट है। और इनसे अच्छा मुख्यमंत्री मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस शासन में हमने देखा है कि पंद्रह महीने में क्या हुआ।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरी और आपका स्वागत है Pyara Hindustan पर। आज हमारी टीम आ पहुंची है रानी कमलापति रेलवे स्टेशन पर, जिसको पहले हबीबगंज जंक्शन के नाम से जाना जाता था। रानी कमलापति जी की अगर बात की जाए तो Bhopal में एक ऐसी इस समय चुनावी माहौल जो है, चुनावी रंग जो है वो पूरी तरीके से मध्य प्रदेश की अगर बात की जाए तो यहाँ पर चुनावी रंग जो है वो बदल चुका है। और कुछ देर पहले एक बड़ा बयान सामने आया, उसी को लेकर के राय जानेंगे लोगों की। Rahul Gandhi ने बड़ा दावा किया है कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है, जीतना तय है कांग्रेस का। आइए जो तमाम लोग यहाँ पर मौजूद है हमारे साथ, उनसे एक एक करके इस पर राय लेंगे। जो Rahul Gandhi ने बड़ा जीत का दावा किया है दिल्ली से, क्या नाम है आपका?
शिवशंकर धाकड़ नाम है।
Rahul Gandhi ने कह दिया मध्य प्रदेश में जीतने जा रही है कांग्रेस।
वो पप्पू है, वो क्या जाने मध्य प्रदेश के बारे में।
तो कह रहे हैं कि पूरा एकदम कॉन्फिडेंस है, निकाल
मोदी की चलती है और शिवराज सिंह चौहान की चलती है। यहाँ मध्य प्रदेश में bhartiya janta party की सरकार बनेगी, बहुत अच्छे विकास के काम कर रही है मध्य प्रदेश में bhartiya janta party और करती रहेगी। बहुत अच्छे विकास के काम हो रहे हैं, गरीबों के लिए काम हो रहे हैं, बहुत अच्छे विकास हो रहा है।
Rahul Gandhi कह रहे हैं कांग्रेस सरकार बना रही है इस बार मध्य प्रदेश में, बड़ा दावा किया, क्या लग रहा है आपको? नहीं बन पाएगी? नहीं बन पाएगी? अच्छा, क्या
BJP की सरकार बनेगी साहब। हमारे शिवराज जी ने कितने काम करे,
जैसे क्या क्या काम किए?
लाडली लक्ष्मी योजना, आप जो पूरे तो काम करा मध्य प्रदेश में, उनके रोड बनाए, नालियाँ बनाई, सड़क बनाए, स्टाफ डैम बनाए, स्टाफ डैम बनवाए, गरीब लोगों, किसान लोगों की मदद करी, सब लोगों को कोठी दी, कोठियाँ भी दी, मकान दिए गरीब लोगों को, पट्टे भी दिए।
जी, क्या कह रहे थे?
आयुष्मान कार्ड है, संबल योजना है, अभी ये महिलाओं के लिए लाडली बहना योजना चलाई है।
डबल इंजन की सरकार बनेगी सर इस बार, डबल इंजन की सरकार।
Rahul Gandhi तो बड़ा दावा कर रहे हैं,
कुछ नहीं कर पाएंगे Rahul Gandhi, खो, खोटे हैं, एक नंबर के झूठे हैं, उनके लोग एक नंबर के झूठे जो अभी महिला महिला आरक्षण बिल जो आया है उसका विरोध कर रहे हैं वो लोग, इस वजह से वो कहीं नहीं आ पाएंगे।
जी
ऐसे लोग हैं, सबसे ब, ब, एक पार्टी थी एक जमाने में कांग्रेस, आज उसके लीडर दूसरे देश में जाके भारत की बुराई करते हैं, हैं टुकड़ा टुकड़ा गैंग के साथ खड़े हो जाते हैं। तो कौन इनको कहेगा कि ये राष्ट्रीय पार्टी के हैं? ये तो वही गंदे लोगों जैसी हरकतें कर रहे हैं।
अभी कहा उन्होंने मत
काम काम उनने कुछ करा नहीं, काम कुछ भी नहीं करा। डेढ़ साल के लिए कमलनाथ की सरकार आई थी, मैं पार्षद हूँ, सुरजीत भाई अध्यक्ष थे परिषद के। उनने जितनी गरीबों की योजना मिलती थी, यहाँ तक अंत्येष्टि के पाँच हजार रुपये मिलते थे। कोई भगवान न करे कोई मर जाए तो उससे हमें जोनल अधिकारी आता था, वो पाँच हजार रुपये दे के जाता था अंत्येष्टि करने। वो तो कमलनाथ ने बंद कर दी। बताइए, गरीब आदमी होगी, जो जो योजना थी आपने सारी बंद कर ली और तुम दावा ठोकते हो हम सरकार बनाई, कैसे बना लो यार। एक
पंद्रह साल का MP पहले देखा होगा आपने, पंद्रह साल का MP पहले देखा होगा आपने, और आज का MP देखिए आप किस मुकाम पे है।
हाँ जी
जनता सब जानती है, ऐसा नहीं कि जनता नहीं जानती इस चीज़ को, विकास हुए या नहीं हुए।
ये इनने ऐसा एक महागठबंधन बनाया जो फर्जी गठबंधन है, जो हमारे सनातन धर्म को एक रोग के बारे में बताते हैं कि रोगी है। आए कितने लोग आए और कितने चले गए, लेकिन सनातन धर्म है और हमेशा रहेगा। वो पप्पू और पिंकी दोनों आएंगे और हम तो चाहते हैं कि पप्पू आए और कम से कम सभा करे, तब से तब से कम से कम bhartiya janta party दमदारी से जीतेगी।
अच्छा, तो मतलब कारण वही है Rahul Gandhi की वजह से
वो तो आता है और हमेशा जीतती है BJP.
देखो साहब, विकास देखेगी जनता, विकास कितना करा
जी।
शिवराज जी ने, विकास।
Rahul Gandhi ने बड़ा दावा ठोक दिया है, मध्य प्रदेश, Chhattisgarh सब जगह जीत रहे हैं, कह रहे हैं Rajasthan में भी हम जीती की ओर आगे बढ़ रहे हैं, तेलंगाना में भी सरकार बना लेंगे।
वो तो साहब चौदह में भी उनने दावा ठोका था, उन्नीस में भी दावा ठोका था, अभी भी दावा ठोक रहे हैं। अभी तो मोदी जी ने मोदी जी ने महिला विधेयक पास करके।
और अभी भी एक से एक से दस गिनती गिन गए थे वो, अभी आए थे अठारह में तो एक से दस गिनती गिन गए थे कि दस दिन में सब कुछ ठीक हो जाएगा।
हाँ हाँ, किसानों का वो कर्ज माफ।
यही किसानों का सब बिजली किसान सब हो जाएंगे। एक से दस गिने, अब डेढ़ साल में कुछ नहीं हुआ। और वो तो खुद कुली बने थे, पहिए वाली ट्राली रख लिए सर के ऊपर।
अच्छा, आपने देखी वो फोटो पहिए वाली ट्राली की?
हाँ, वो क्या दावा करेंगे जो खुद ही ये नहीं समझ पा रहा है कि मैं क्या फोटो खिंचाऊं, तो वो क्या भविष्यवाणी
पहुंचे थे कुली बनकर आनंद विहार रेलवे स्टेशन।
हाँ, वही तो कुली बन गए और यही नहीं मालूम है पहिया रखा हुआ खुले चार सौ बीस।
हाँ?
कुली नंबर 420 आ गया। अब पहले एक फिल्म आई थी कुली नंबर 1।
सुरजीत सिंह, आपसे भी उस दिन हम जब मार्केट में घूम रहे थे आपसे मुलाकात हो गई थी, चलते चलते आपसे राय ली थी। अब इस बात पर राय लेना चाहूंगा, Rahul Gandhi ने अभी थोड़ी देर पहले प्रेस, यहाँ पर प्रेस में कहा है मध्य प्रदेश, Chhattisgarh सब जगह सरकार बन रही है, Rajasthan में भी सरकार आ रही है, तेलंगाना में भी शायद सरकार बना लेंगे।
देखिए, ये इस देश का दुर्भाग्य है कि विपक्ष के पास कोई नेता नहीं है और Rahul Gandhi जैसा नेता है जिनको ये नहीं मालूम कि आलू ज़मीन के अंदर होता है कि पेड़ के ऊपर उगता है।
और वो जो है इस बात की बात बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मध्य प्रदेश के अंदर कौन बनेगा और किसकी सरकार बनेगी, तो निश्चित रूप से हवा हवाई सपने हैं। और Rahul Gandhi को हिंदी तो ठीक से आती नहीं है, बोलना तो दूर समझ में नहीं आता। मुझे लगता है आज उनका मानसिक इलाज होने की आवश्यकता है। जहाँ तक मध्य प्रदेश की बात है तो मैं मानता हूँ कि मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री जी बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं बहनों के कल्याण के लिए, गरीबों के लिए, अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग, बहनों, महिलाओं सबके लिए अच्छा कार्य कर रहे हैं। और देश के प्रधानमंत्री का तो कहना ही क्या, धारा 370 कश्मीर से हटाने की बात हो, चाहे राम मंदिर का मसला हो, चाहे वाराणसी में मंदिर निर्माण की बात हो, हर जगह माननीय प्रधानमंत्री जी ने बहनों के लिए जो 33% आरक्षण किया वो तो अभिनव है। मैं वास्तव में उनको प्रणाम करता हूँ, बहुत साधुवाद देता हूँ।
जी, युवा साथी भी कुछ हमारे साथ, क्या नाम है आपका?
मोहित सिंह राजपूत नाम है मेरा।
मोहित सिंह राजपूत जी, कांग्रेस लगातार Rahul Gandhi को युवा नेता ही बताती है और कहती है कि यही बदलाव करेंगे, यही अब चेहरा है, और उन्होंने तो दावा किया मध्य प्रदेश में सरकार बनेगी।
देखो क्या होता है, बच्चा मम्मी की उंगली पकड़ के आज भी चल रहा है, तो क्या देश का विकास करेगा, क्या देश को चलाएगा? हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री हैं और माननीय हमारे मुख्यमंत्री जी हैं, उन्होंने मध्य प्रदेश में विकास किया है और हमारे जो मोदी जी हैं उन्होंने मध्य प्रदेश क्या पूरे इंडिया में विकास किया है। और आज बाहर के लोगों को भी हमारे ऊपर प्राउड फील हो रहा है कि मध्य प्रदेश क्या इंडिया भी क्या आज किस लेवल पे, किस जगह और किस टॉप पर पहुंच चुका है।
सर, दो हज़ार, 2019 में मैं यहाँ आया था जब ये हबीबगंज नाम हुआ करता था, और जब मैं यहाँ उतरा था, मैं किसी काम से आया था, तो बदबू, आसपास पूरा कचरा, और मुझे लगा कि यार सच में मध्य प्रदेश की राजधानी Bhopal है, ये ऐसी है।
ऐसे तो
आज मैं देख रहा हूँ ये चार साल बाद तो पूरा दृश्य बदल गया, ये तो पूरा वर्ल्ड क्लास लेवल का बना दिया रानी कमलापति रेलवे स्टेशन।
देखिए, इसमें सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री जी की सोच ही नहीं जो ये कार्य किया है, लोगों को जन जन को जोड़ा है, स्वच्छता के प्रति उन्होंने प्रेरित किया है। तो आज हम जाते हैं, इंदौर हमारा नंबर वन है पूरे भारत में स्वच्छ शहर के रूप में। तो आप ये सोचिए, जब मध्य प्रदेश जैसे अभी कह रहे थे पंद्रह साल पहले कहाँ था और आज कहाँ है, ये सभी लोग देखते हैं, आपने खुद ने देखा। तो निश्चित रूप से हमारे जो नेता हैं, जो bhartiya janta party के नेता हैं, वो गरीबों से, पिछड़ों के बीच से निकले हुए नेता हैं, जो दर्द जानते हैं गरीबों का भी, मध्यम वर्गीय का भी। इसलिए वो ऐसे विकास के कार्य करते हैं जिससे मध्यम वर्गीय से लेके जन जन उस विकास के कार्य से जुड़े और उसका फायदा उठाए। ये ऐसी सोच के साथ Rahul Gandhi की हम क्या बात करें, जिन्होंने आज तक के गरीबों के बीच में जाके काम ही नहीं किया, वो क्या ही विकास करेंगे देश का।
जी, आपका क्या नाम है?
रवि वर्मा।
रवि वर्मा जी, पहले तो अब यहाँ का एकदम पूरा वातावरण बदल गया, रानी कमलापति रेलवे स्टेशन इतना शानदार।
तो मोदी जी का बहुत बहुत आभार और पूरी जनता आभार प्रकट करती है कि मोदी जी ने जो आए हैं और उनने बहुत अच्छा काम किया है और हबीबगंज को रानी कमलापति बना दिया है, तो बहुत अच्छा उनका काम है और उनको ही आगे आना है और मध्य प्रदेश में शिवराज जी की सरकार।
लेकिन Rahul गांधी तो कह रहे हैं सरकार बन रही है कांग्रेस।
वो तो Hindu विरोधी है तो वैसे ही नहीं आएंगे। हिन्दुओं ने तो उन्हें नकार दिया एक तरीके से, टोटली नकार दिया, तो वो तो कभी ज़िंदगी में ही नहीं आएंगे। पप्पू के खिलौना है वो तो पब्लिक का, अब क्या दिखाएगा? वो तो रोज ही करेंगे, नहीं आएँगे वो, आएँगे नहीं शिवराज जी नहीं आएँगे तो अच्छा है ना,
आएँगे अभी यहाँ चुनावी माहौल। अच्छा नहीं, सभाएं, जनसभाएं करने आएँगे।
अच्छा है।
वोट बैंक बढ़ा के जाएँगे और ज्यादा ही।
अच्छा जी, आपका क्या नाम है?
हाँ।
मेरा नाम दीपक दुबे है।
हाँ जी, क्या कहेंगे, सरकार बन रही है कांग्रेस की, Rahul Gandhi कह रहे हैं
मैं तो जब उनकी पचास बरस पहले से सरकार आई है, जब तो कुछ कर नहीं पाए हैं। आज क्या करेंगे, जो ऐसा प्रधानमंत्री है कि जैसे इंडिया लेवल पे माना जाता है, उनके सामने ये सरकार बनाएँगे, क्या सरकार बना सकते हैं वो?
नहीं बना पाएँगे। कौन बनाएगा सरकार यार?
ही नहीं है, bhartiya janta party की बनेगी।
मामा जी आएँगे फिर?
अब मामा जी देखिए, हमारे में हम लोग लीडर को नहीं बदनाम करते, लेकिन जिन्होंने काम किया है, हमेशा करते आए हैं, वो बनेंगे और बना के रहेंगे, क्योंकि काम ऐसा कर रहे हैं।
ठीक है,
आप रो, रोड देखिए, जहाँ चले जाओ, जहाँ से गाड़ी चली जाती है।
ठीक है।
आज के।
तो ये, ये आपने लोगों की राय सुनी। अब जैसे ही यहाँ पर चु-, आ, कहा गया Rahul Gandhi की तरफ से और, आ, ये कहा गया कि सरकार बनाने जा रहे हैं, उसके कुछ देर बाद ही हमने जनता की राय ली, लोगों की राय ली और इनसे जो है यहाँ पर जाना कि ये क्या, आ, कहेंगे। जो कहा है Rahul Gandhi ने, कुछ और भी लोग यहाँ मौजूद हैं, उनसे भी एक छोटा सा क्विक जो है यहाँ पर रिएक्शन लेना चाहेंगे। आपका क्या नाम है?
द्वारिका प्रसाद उपाध्याय, जो कि जो
आ जा इधर आ जा।
सरकार बना रहे हैं Rahul Gandhi, कह रहे हैं कांग्रेस सरकार बना रही है।
अब ठीक है भाई साहब, उनने मन में एक धारणा बना रखी है कि सरकार बनाएँगे, भारत में सरकार बनाएँगे, मध्य प्रदेश में सरकार बनाएँगे, जो अस्तित्व से कहीं दूर तक परे है, क्योंकि जनता विकास देख रही है। आज तक हमने ये देखा कि घोटाले किस प्रकार से कांग्रेस शासन में हुए, परंतु अब पहली बार मालूम चला है कि जो लोगों के टैक्स हम देते थे, उन टैक्सों से इतना भी काम हो सकता है, इतना।
आ जाओ सब, आ जाओ लाइन में, कोई दिक्कत थोड़ी।
यहीं पर हम, मैं आया था चार साल पहले तो एकदम गंदगी और सब चीजें थी, अब तो पूरा बदल गए हैं दृश्य।
बिल्कुल भाई साहब, माननीय प्रधानमंत्री जी का विजन है स्वच्छ भारत सबल भारत, और ये उसकी जीती जागती मिसाल है। जैसा आप भी बता रहे हैं, आप खुद ही बता रहे हैं कि चार साल पहले आप आए थे और दृश्य क्या था, परंतु अब दृश्य कुछ और है। कभी इसको हबीबगंज रेलवे स्टेशन बोला जाता था, जो आज रानी कमलापति बोलते हैं, जिसे गर्व होता है हम लोगों को देख सुन करके कि रानी कमलापति जो यहाँ की महारानी थी, उनके नाम पे इसका नामकरण किया गया।
जी, आज रानी कमलापति।
इसके लिए Bhopal और मध्य प्रदेश माननीय प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार व्यक्त करता है।
मामा जी के लिए क्या कहेंगे, अभी चुनाव आ रहा है।
मामा जी के लिए तो जो भी कहें भाई साहब वो कम है, क्योंकि उनने पैदा होने से लेकर के मृत्यु तक की व्यवस्था मध्य प्रदेश के जन जन के लिए किया है। चाहे वो बच-, पैदा हुआ बच्चा हो, उसके लिए प्रसूति सहायता से लेकर के अंत्येष्टि सहायता तक कौन सोचता है।
घर के परिवार का अगर मुखिया होता है वो भी कई बार चूक कर जाता है, परंतु हमारे प्रदेश का मुखिया कहीं कोई चूक नहीं करता, हर जगह परफेक्ट है। और इनसे अच्छा मुख्यमंत्री मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस शासन में हमने देखा है कि पंद्रह महीने में क्या हुआ, सारी योजनाएं ध्वस्त, सारी योजनाएं बंद, और किस प्रकार से लोगों के बीच में त्राही त्राही की स्थिति बन गई थी, किस तरीके से लोग परेशान हो चुके थे। हर तरफ हमने देखा कि ट्रांसफ़र उद्योग इतनी बुरी तरीके से त्राहिमाम मचा हुआ था, जिसके कारण दोबारा भाजपा की सरकार बनी। उसके बाद के विकास कार्य हम देख ही रहे हैं।
Rahul Gandhi कह रहे हैं कांग्रेस सरकार बना रही है मध्य प्रदेश में।
नहीं हम नहीं अब बोल बोलो।
किसकी सरकार चाह रहे हैं आप?
नहीं अच्छी सरकार है अपनी जो काम कर रही है अब।
मामा जी की सरकार?
मामा जी की सरकार, BJP सरकार।
अच्छे हैं मामा जी।
हाँ अच्छे है मामा जी, काम भी अच्छा करा रहा है, वो हो चुका है कई काम।
जैसे
जैसे कि आज भी अच्छा चल रहा है काम और आगे भी यही चलाएंगे तो और अच्छा होगा काम।
आगे भी चलाएंगे, अच्छा होगा।
अच्छा काम होगा ही नहीं जो चाहते हैं अपन तो।
अच्छा, क्या नाम है सर आप?
मैं भरत सिंह राजपूत जी।
कहाँ के रहने वाले?
मैं अयोध्या नगर।
अच्छा, सरकार बन रही है या कांग्रेस की? Rahul Gandhi कह रहे हैं।
वो उनकी क्या सरकार बनेगी? आपको जानकारी होना चाहिए कि पाँच लाख का एक मोदी जी ने कितना बड़ा एक झुग्गी झोपड़ी जो नीचे वर्ग के आदमियों को सुविधा दी है, पट्टे दिए हैं, ये कौन दे सकता है? कांग्रेस ने दिया अभी तक क्या?
अच्छा, मामा जी के लिए क्या कहेंगे?
मामा जी तो जीतना ही है, निश्चित जीतना है, निश्चित है, पर बिल्कुल पर
निश्चित है,
मामा जी कोई हरा ही नहीं सकता।
हरा ही नहीं सकता।
हरा नहीं सकता कोई। क्या नाम है?
हाँ, मामा जी को तो कोई हरा ही नहीं सकता। ये मेरा योगेश विश्वकर्मा, मैं अयोध्या नगर एन सेक्टर।
क्या नाम है आपका? कहाँ के रहने वाले हो? अच्छा, क्या कहेंगे मामा जी के लिए?
मामा जी के लिए मैं बहुत बहुत उनका आभार धन्यवाद व्यक्त करता हूँ और उनने जो काम किया वो शायद ही कोई करेगा और सरकार तो हमारी BJP की ही आएगी, उनको हराने वाला इस दुनिया में कोई है ही नहीं अभी तक।
तो Rahul Gandhi कह रहे हैं कांग्रेस सरकार आएगी।
नहीं नहीं, वो तो कहते रहने दो ना सर, वो तो कहेंगे ही ना, वो कहेंगे, उनका काम ही यही है, कहना ही है उनका। सरकार हमारी BJP की ही बनेगी और मामा जी ही जीतेंगे।
ठीक, आप एक कमेंट, क्या लग रहा है यहाँ?
हमारा तो कहना ये है कि अपने शिवराज सिंह मामा जी को ही बनाएंगे।
अच्छा,
Rahul Gandhi जी के ज़माने में रोड पर जाते थे, गड्ढे घूंटों घेरे पड़ते थे, लाइट नहीं रहती थी। आज चौबीस घंटा अटल ज्योति लाइट रह रही है। मेरा कहना ये है शिवराज सिंह यही चलाएंगे।
ठीक, आपका क्या नाम है?
सर मेरा तो ये कहना है कि India is the powerful prime minister narendra modi ji हैं और narendra modi जी के जो हैं और मध्य प्रदेश में भी जो भी हैं गुंडागिर्दी खत्म हो गई है, लोग अपना सुकून से जीवन जी रहे हैं, अड़ीबाजी खत्म हो गई है, विकास के कार्य पूरे हो रहे हैं, जनता को पानी से लेके मकान से लेके जनता को रोड से लेके सभी वर्गों के लिए समान काम कर रहे हैं, बढ़िया एक नज़र से सबको देख रहे हैं। और क्या चाहिए, जो कि पूरे वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड में इंडिया का नाम रोशन हो रहा है।
हम्म, भारत
Rahul Gandhi तो कह रहे हैं कांग्रेस की सरकार आ रही है मध्य प्रदेश।
सत्तर साल चलाई तो सरी पहले सरकार, क्या हुआ? गड्ढे भी नहीं भरे थे रोड के, क्या है व्यवस्था है उनकी, क्या थी बताएं आप, बता कागजों में पूरी कार्रवाई होती थी, इसके बाद पैसा निकल के सब लोग खा जाते थे, क्या कोई काम नहीं होता था जनता का? है पानी की जरूरत पूरी नहीं होती थी। आज किस काम की कमी है? किसी भी क्षेत्र में देख लो आप उनका, चाहे वो रेलवे स्टेशन हो चाहे कोई भी, चाहे यही यही रानी कमलावती स्टेशन देखो आप कितना अच्छा है। पहले लोग कितनी गंदगी थी, ना साफ सफाई, हॉस्पिटल में इलाज की व्यवस्था, सारी व्यवस्थाएं तो कर रहे हैं। और क्या चाहिए जनता को? जनता को ये चाहिए कि सुकून चाहिए भाई, संरक्षण चाहिए। गुंडागिर्दी पूरी खत्म हो गई, पहले जेम कट जाती थी, सारे काम होते थे, क्या होगा? देखो आज ट्रैफिक वगैरह नहीं होता है, रोडें चौड़ी हो गई हैं, और क्या चाहिए जनता को?
बढ़िया है मामा जी का काम सुरक्षित।
बढ़िया, मामा जी का काम भी बढ़िया है। और प्राइम मिनिस्टर, देश के प्राइम मिनिस्टर तो ऐसा लाखों में एक है, उन जैसा प्राइम मिनिस्टर हो ही नहीं सकता है।
जी ठीक है, लास्ट कमेंट, आप क्या कहेंगे, आपको क्या लगा?
अरे हम क्या कहें, हमें कुछ
फिर भी एक कौन आना चाहिए?
शिवराज सिंह आएंगे, वो तो हमने जब से हमारी वोटर लिस्ट में नाम आया हमने उन्हीं को वोट दिए।
उन्हीं को वोट दिया,
हाँ, और जब तक जिंदा रहेंगे जब तक भी देंगे।
क्यों?
उनके विचार हाव भाव सब उनके अच्छे हैं।
अच्छा, सब उनके अच्छे हैं।
हाँ, कांग्रेस वाले तो ठुर्रसिया हैं, ठुर्रसिया
क्या है वो, क्या होता है ठुरसी?
गमार, दादागिरी वाले गमार।
अच्छा, दादागिरी वाले।
हो।